गुट मॉर्निंग एव्रिवान, यू आल लुकिंग फ्रेश अन हापी तुड़े, दाट्स वेरी नाइस, केट्स लास्ट क्लास में हमने कुछ और जंगल आनिमल्स देखे थे और उनके बारे में बातचीत भी की थी, और आज की क्लास में केट्स मैम के साथ कुछ और ऐसे आ हम सब वन बाई वन उन आनिमल्स से मिलते हैं, और उनके बारे में बातचीत करते हैं, ये देखे किट्स, ये कौन सा आनिमल्स मिले आया है आप से, येस, इस हिप्पो पोटैमस, कौन सा आनिमल है ये, हिप्पो पोटैमस, हिप्पो पोटैमस को हम हिप्पो भी बोलते हैं, और हिपो ग्रे और मड़ी कलर का होता है और इसकी बोड़ी बहुत हेवी होती है देख रहे हैं आप सब कितना हेवी है ये और इसकी लेक्स बहुत शौट होती है चोटी होती है ये देखिए इसकी लेक्स इसकी बोड़ी से बहुत चोटी होती है और ये पत्ते और घास खाता है और ये अपने आपको ठंडा रखने के लिए पानी में रहता है और पानी में ही सो भी जाता है अब हम next आनिमल देखेंगे ये देखिए गेट्स ये कौन सा आनिमल है? राइनोसारस कौन सा है? राइनोसारस इसे हम गैंडा भी बोलते हैं गैंडे की बोड़ी हिपो की तरह बहुत हेवी होती है और इसके फेस पर ये एक हौन होता है इसे हौन बोलते हैं ये देख रहे हैं आप सब? येस इसको हौन बोलते हैं और राइनोसारस हिपो की तरह ग्रास और लीव्स खाता है अब हम नेक्स्ट आनिमल देखते हैं ये देखिए किट्स ये कौन सा आनिमल है? फॉक्स कौन सा आनिमल है ये? फॉक्स फॉक्स को हम लो मड़ी भी बोलते हैं और ये ब्राउन, ब्लाक और वाइट कलर की होती है और इसका फेस थोड़ा-THोड़ा कैट जैसा होता है और बोड़ी डॉग जैसी होती है और फॉक्स आपको पता है क्या खाती है? वो छोटे-छोटे अनिमल्स को और बर्ड्स को मार कर खा लेती है और फॉक्स की हीरिंग पावर बहुत स्ट्रॉउउग होती है वो दूर तक का बहुत आसानी से सुन सकती है और उसका माइंड बहुत शाप होता है इसलिए उसको clever भी बोलते है तो kids, next time हम और animals के साथ मिलेंगे Till then, bye bye